तो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की अगली किस्त को लेकर एक बहुत अच्छी और बड़ी खबर निकल कर आ रही है। अब PM kisan योजना की जो आगे दो हज़ार रुपये की चौदहवीं किस्त मिलने वाली है, उसका एक नया स्टेटस हमारे सामने आ चुका है। आप सोच रहे होंगे कि बेनिफिशियरी स्टेटस में तो अगली किस्त को लेकर अभी तक किसानों के स्टेटस में लगभग के वेटिंग फॉर अप्रूवल आया है, कोई नया अपडेट अभी तक नहीं आया है। वेटिंग फॉर अप्रूवल आया है, लेकिन बहुत सारे किसानों के चौदहवीं किस्त का ऑप्शन नहीं आया है। किस्त कब आएगी, कितना समय लगेगी, किस्त तो लेट आएगी, इसीलिए अभी तक सभी किसानों का स्टेटस अपडेट नहीं हुआ है। लेकिन मैं आपको बता दूं, PM kisan योजना की किस्त को लेकर एक नया स्टेटस सामने आ चुका है। ये आपको यूट्यूब पर कोई नहीं बताएगा। इस वीडियो में आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी बताने वाला हूं। अगर आप PM kisan के लाभार्थी हैं तो ये नया वाला स्टेटस चेक करके आपको पता चलेगा कि आपकी जो आगे वाली दो हज़ार रुपये है उसका पेमेंट हो प्रोसेसिंग में हो चुका है। पेमेंट बहुत ही जल्द आपके बैंक खाते में भी आने वाला है। अगर आपको लगता है कि पैसा मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा तो ये स्टेटस चेक कर लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा कि आपके दो हज़ार रुपये बहुत ही जल्द आपके बैंक खाते में आने वाली है। चलिए नया स्टेटस दिखाते हैं, लेकिन उससे पहले आपको पुराना स्टेटस दिखा देते हैं। सेम स्टेटस दिखाएंगे तो पुराना स्टेटस यानी बेनिफिशियरी स्टेटस ये मैं ओपन कर लेता हूँ और मैं उसी किसान का स्टेटस पुराने वाला और नया वाला दोनों दिखाऊंगा, जिसमें आपको फ़र्क पता चलेगा कि जो पीछे वाली किस्त जो 27 फरवरी को मिली थी और आगे जो किस्त अब कुछ ही दिनों में मिलने वाली है उसके स्टेटस में क्या क्या फ़र्क है और अगली किस्त का जो पेमेंट है वो प्रोसेसिंग में आ चुका है, पेमेंट प्रोसीड हो चुका है, बहुत ही जल्द पैसा भी आने वाला है। तो यहाँ पर मैं मोबाइल नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर में से कोई डाल लेता हूँ, आपके सामने लाइव स्टेटस ओपन करके दिखाऊंगा, जिससे आपको जो सारी जानकारी है वो समझ में आ जाएगी। जैसा कि यहाँ पर मैं कैप्चा कोड डाल लेता हूँ और कैप्चा कोड डालने के बाद यहाँ पर मैं जैसे गेट डाटा वाला ऑप्शन है यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ। अब गेट डाटा वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद स्टेटस ओपन हो जाता है। स्टेटस कुछ इस तरह से ओपन हुआ है। ये किसान का स्टेटस मैंने ओपन किया है। अब डिटेल देख लीजिए, बिल्कुल सही है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, सब कुछ सही है, रेगुलर पैसा मिल रहा है और किसान को 10 किस्तें समय पर मिली है, ग्यारहवीं किस्त भी मिल चुकी है। हालांकि स्टेटस में अभी नहीं दिखा रहा है, हालांकि किसान को ग्यारहवीं किस्त समय पर मिली है, बारहवीं किस्त इस किसान को तेरहवीं किस्त के समय पर मिली है, यानी ये हमेशा से एक किस्त पीछे रहा है क्योंकि इसने बाद में आवेदन किया था। अब यहाँ पर इसको चौदहवीं किस्त मिलेगी, उसी दिन तेरहवीं किस्त मिलेगी, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं बारहवीं किस्त सत्ताईस फरवरी दो हज़ार तेईस को मिली है, यानी रेगुलर पैसा मिल रहा है। एक किस्त पीछे जरूर है, लेकिन ये किसान ने अब बाद में आवेदन किया था इसलिए ये पीछे है, लेकिन इसको पैसा एकदम रेगुलर मिल रहा है। अब चौदहवीं किस्त मिलेगी उस समय तेरहवीं किस्त मिलेगी, और जब तेरहवीं किस्त मिली थी उस समय इसको बारहवीं किस्त, आप डेट देख सकते हैं सत्ताईस फरवरी को मिली थी, प्रधानमंत्री जी ने बटन दबाकर जारी किया था, उसी दिन मिल चुके थे। अब हम बात करते हैं इस किसान को तेरहवीं किस्त कब मिलेगी और जिनको तेरह किस्तें मिल चुकी है उनको चौदहवीं किस्त किस्त कब मिलेगी। इसका नया वाला स्टेटस आप किस तरह से चेक कर सकते हो। आप स्टेटस चेक करोगे तो आपको भी एकदम पता चल जाएगा कि हाँ भाई अभी पैसे आने वाले हैं, आपका पैसों का जो दो हज़ार रुपये की किस्त है उसका प्रोसेस भी शुरू हो चुका है। तो यहाँ पर आपको बैक करना है और बैक नहीं करना बल्कि यहाँ पर आपको अपने रजिस्ट्रेशन नंबर ऊपर से कॉपी कर लेने हैं। तो यहाँ पर मैं रजिस्ट्रेशन नंबर इसी स्टेटस का कॉपी कर लेता हूँ।
अब रजिस्ट्रेशन नंबर कॉपी करने के बाद यहाँ पर आप pm kisan के पोर्टल पर आ चुके हैं, आप खुद देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको नया वाला स्टेटस चेक करने के लिए एक ऑप्शन मिलता है, voluntary surrender of PM Kisan benefits. आप सोच रहे होंगे कि यहाँ तो pm kisan योजना का फॉर्म बंद होता है, लेकिन यहाँ पर आपको बंद नहीं करना है, आपको थोड़ा सा स्टेप करना है। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन नंबर डालने होंगे, तो यहाँ पर मैं रजिस्ट्रेशन नंबर जो कॉपी किए थे वो डाल लेता हूँ। और रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के बाद ये कैप्चा डाल लेना, उसके बाद गेट डाटा वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर देख लीजिए OTP has been sent your register mobile number. तो यहाँ पर आपके जो आधार में लिंक मोबाइल नंबर है वहाँ पर एक ओटीपी भेजा गया है। आप रजिस्ट्रेशन नंबर डालते ये भी काम आपको पता चल जाएगा कि आपके जो रजिस्ट्रेशन नंबर डाले हैं और आधार में लिंक मोबाइल नंबर है उस पर ओटीपी आ रहा है या फिर नहीं है। तो यहाँ पर ओके कर देना है। ओके करते ही आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आ जाएगा, आपको थोड़ा सा इंतजार करना है एक या दो सेकेंड का। तो यहाँ पर मैं ओटीपी डाल लेता हूँ। ओटीपी का ऑप्शन यहाँ पर हमारे पास खुल चुका है। उसके बाद आप देख सकते हैं ओटीपी हमने डाल लिया, वेरीफाई कर लेता हूँ। तो फिर आपको जैसे वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर वॉलेंट्री सरेंडर फॉर्म खुल चुका है। अब यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप देख रहिए, किसान का नेम, फादर नेम, यहाँ पर registration number, date of birth, यहाँ पर सभी कुछ दिखाया गया है, डिटेल दिखाई गई है पर्सनल सभी प्रकार की। तो यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आना है। अब यहाँ पर आपने मैंने आपको स्टेटस दिखाया था कि इस किसान को बारह किस्तें मिल चुकी है, तेरहवीं किस्त का इंतज़ार है, तेरहवीं किस्त का स्टेटस अभी तक खाली है। लेकिन यहाँ पर आप देख लीजिए स्टेटस खाली नहीं है, बल्कि इंस्टॉलमेंट पेमेंट आप देख सकते हैं, इंस्टॉलमेंट पेमेंट प्रोसीड हो चुका है तेरहवीं किस्त का, यानी सरकार की तरफ से इसका पूरा है वो डाटा तैयार कर लिया गया है। अब ये किसान अगर फॉर्म बंद करेगा तो इसको तेरह किस्तों का है वो पैसा अभी तक मिला हुआ दिखा रहा है, यानी तेरहवीं किस्त का पैसा हम बंद नहीं हो सकता क्योंकि वहाँ से प्रोसेसिंग में हो चुका है। अब यहाँ पर कुछ ही दिनों में जैसे को प्रधानमंत्री जी तारीख फिक्स करते हैं उसी दिन आपका पैसा आ जाएगा। यहाँ पर आपका पेमेंट है वो तेरहवीं किस्त का कुछ ही दिनों में रिलीज हो जाएगा। अगर आपका पहले से तेरह किस्तें मिली है तो ये स्टेटस चेक करोगे तो आपको पता लगेगा कि आपका चौदहवीं किस्त का यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा, यानी चौदहवीं नंबर की जो किस्त है वो कुछ ही दिनों में आने वाली है, प्रोसेसिंग में हो चुकी है, तभी यहाँ पर ये स्टेटस आपको दिखाएगा। और अब आपका स्टेटस भी यहाँ पर एक्सेप्ट है, ये भी आपको पता चल जाएगा। लेकिन यहाँ पर आपको तेरह किस्तें दिखा रहा है, यहाँ पर रिजेक्ट है, इसका मतलब है कि ये आपका तेरह किस्तों तक का पैसा मिलेगा, लेकिन यहाँ पर एक्सेप्ट भी है और ये तेरह किस्तें भी दिखा रहा है। बारह किस्तें किसान को मिली है, तेरहवीं किस्त यहाँ पर प्रोसेस दिखा रहा है। ये बहुत अच्छा और नया स्टेटस आप भी चेक कर लीजिएगा। आपको जो भी अगली किस्त मिली है, मिलने वाली है, उसका स्टेटस यहाँ पर जरूर दिखा रहा होगा। उम्मीद करता हूँ नए स्टेटस की जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो कर देना लाइक और चैनल कर देना सब्सक्राइब। धन्यवाद।